अगर हम वोड़का शॉट्स की बात करें तो सबसे पहले आपसलियूट ही याद आती है पर ऐसा क्या करा आपसलियूट वोड़का ने कि आज वो नियरली 50% का मार्केट शेयर होल्ड करती है किसी भी प्रोड़क्ट के लिए सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज है वो है उसकी और पाकेजिंग और यही आपसलियूट वोड़का ने अपनी बॉटल्स के साथ करा जिसकी वजए से आज आपसलियूट वोड़का की मोस्ट फेवर्ट ब्रांड एलो स्मित ने 1879 में वोड़का को बनाया और इसे इतना साधा रिफाइन किया गया कि इसकी इंप्यूरिट बट आपसलियूट ने कुछ अलग करने का सोच अपने प्रोड़क्ट पो लोगों तक पहुंचाने के लिए विपसिकली दो तरीके होते हैं इसकी लोगों को जो प्रोडक्ट चाहिए वो बनाया जाए या अपने प्रोड़क्ट को इतना अच्छा बनाओ कि लोग उसे ले 2% से 50% तक कर लिया उस टाइम जब सारे ब्रांट्स टेस्ट की बात कर रहे थे सेलिब्रिटी से अंडॉर्स करके एक हाई लाइफ को दिखा रहे थे वहीं आपसल्यूट ने अपना मेन फोकस अपनी बॉटल पर रखा जो कि एक सिंपल एलिगेंट और क्लीन बॉटल थी 1981 में अपसल्यूट ने अपना पहला आर्टिस्टिक आर्ट कैम्पेंग निकाला सिर्फ दो वर्ड्स यूज़ करके ऐसे ही डिफरेंट डिफरेंट कैम्पेंज को अगले पात सालों तक चलाया डिफरेंट मार्केट्स में लॉंच करते हुए कंपनी ने अपनी बॉटल को लॉंच मार्केट और ओकेशन के अकॉर्डिंग डिजाइन किया बॉटल की सिंपलिसिटी को देखके आर्टिस्ट अंडी वॉरॉल इतन डिजाइनर भी आपसिन्यूट अपने तरीके से अपनी डिजाइन्स में आइठ करना चाहते थे जिसे आर्टिस्ट और आपसिल्यूट्स दोनों को benefit मेले कुछ selected designs को Absolute ने अगले 25 सालों में अपने ad campaigns में चलाया और next 25 years में Absolute ने ने नियरली 1500 ad campaigns चलाया With a specific 2 words campaign name like Absolute Paris, Absolute 24, Absolute Achievement और भी काफी सारेट आज Absolute Vodka की sales approach 11 million cases है Public Absolute को उसकी content से ज़्यादा उसकी artistic bottle से जानते हैं लोग bottle से इतने ज़्यादा impress हैं कि आज एक non-alcoholic भी उस bottle को as a sense of pride अपने पास रखना चाहता है वैसे तो अगर कहा जाए तो alcohol in any sense is dangerous to health request में यही करता हूँ कि alcohol मत पियो but do you own any bottle of Absolute Vodka का कोई designer bottle हो या किसी भी तरीक है की तो comment section में मेरे को बता हूँ